बाडमेर के जसोल में रामकथा के दोरान हुई दुखत घटना को लेकर पीसीजी कारण में श्रधांजली सभा आयजित की गई और जुरान कॉंग्रिस नेताओं की ओर से मृतकों को दो मिनट का मौन रखकर श्रधांजली दी गई उपाध्यक्ष अश्कली टांक ने घटना को दुखत बताते हुए सरकार की ओर से मृतकों के परिजनों और घायलों के हर संभव मदद का आश्वासंग दिया इस सभा में वरेश्ट उपाध्यक्ष गोपाज सिंग एडवा और मुम्ताज मसीह सरकारी मुखे सचेतक महेश जोशी पर्यावरन मंत्री सुखराम बिश्णोंई मौजूद रहे जासुल में जो घटना हुई है बड़ी दुकद है और हमारे माने निय मुख्यमंत्री हमारी सरकार और हम सभी इस दुकद घटना से हम सोक समेदना व्यक्त करते हैं और इस दुकद घटी में उन पर्यवारों को बहुआन इस वर यतनी च्छमता प्रदान करें तो दुक गड़ी को सहिन कर सकें और जो भी हमारी राजसरकार हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी हैं जो भी हमसे उनकी साहिता सभी प्रकार की जो गोफना की हैं और भी जो सरकार करेगी उनके लिए अच्छा करेगी राजस्तान के इतियास में ऐसी यदा कदा दुरुगटना ही होती है जो खर्दे विदारक होती है, जसोल की यद्धना जो तार्मिक प्रवचन के दौरान हवा, बरसाद, और विजिनी, तीनों के समिश्णन से अकाल मोट के ग्रास बने लोगों को परदेश कांगरेस कमेटी की ये सभाव अस्तु कूल मेत्रों से संदान जली देती है